Hello everyone, welcome on my Hindi Gyan Bodh YouTube channel. दो ऐसी यूनिवर्सिटी है जहां से PhD admission की नोटिफिकेशन निकल के आई है, तो दोनों यूनिवर्सिटी से निकले PhD admission की डिटेल को हम कवर करेंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और hindi subject से असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब अपडेट और PhD admission update पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं अपने चैनल के माध्यम से स्पेशली hindi subject से phd admission update और असिस्टेंट प्रोफेसर की अपडेट देती हूँ, जो काफ़ी रेयर निकलती हैं। तो जो पहली यूनिवर्सिटी है वो है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी, जो एक Central University है। यहाँ पे आप मेंशन है देख सकते हैं, Central University है। तो यहाँ से ये नोटिफिकेशन निकल के आया है। तो यहाँ पे देखिए, मैं इसको स्क्रॉल डाउन नीचे करती हुई आ रही हूँ, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड सर्कुलर में क्लिक करेंगे तो सारी नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए एंट्रेंस एग्जाम नोटिफिकेशन फॉर, ये पेज ओपन हो गया। Entrance exam notification for PhD admission 2021-22। तो यहाँ पे ये पीडीएफ है, इसको हम डाउनलोड करेंगे। 17/12/2021 को ये अपडेट निकल के आई है, तो ये नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड करके कवर करते हैं। तो ये वो नोटिफिकेशन है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेती हूँ और ये ज़्यादा जूम हो गया। तो यहाँ पे देखिए, हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय जो एक Central University है, यहाँ से फुल टाइम PhD admission की नोटिफिकेशन निकल के आई है। देखिए ये नोटिफिकेशन की जो पूरी डिटेल है यहाँ पे साफ-साफ मेंशन किया हुआ है कि qualification, eligibility criteria, seat, campus, affiliated college, reservation, syllabus, fee detail, ये सारी इस PhD admission से रिलेटेड जो डिटेल है वो आपको 22 दिसंबर 2021 को इस वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। अभी बस इन्होंने ये नोटिफिकेशन निकाला हुआ है PhD admission का। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप 22 दिसंबर से भर पाएंगे। आज 21 दिसंबर है, यानी कि कल से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होने का प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो लास्ट डेट इसकी 15 जनवरी है और एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन, फॉर्म फिल करने के दौरान अगर कोई गलती हो जाती है तो उसकी करेक्शन आप 16 से 18 जनवरी के बीच कर सकते हैं। एडमिट कार्ड आपका 1 फरवरी को होगा, आ जाएगा वेबसाइट पे। डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट आपका 6 फरवरी को होगा, जो कि संडे है। बाकी की पूरी डिटेल कल 22 दिसंबर को इस वेबसाइट पे देखने को मिलेगा आपको। तो मेरा काम था आपको अपडेट करना। हो सकेगा अगर कल या परसों फिर मैं इसके ऊपर डिटेल वीडियो भी बना दूंगी, अगर इसके ऊपर नोटिफिकेशन वेबसाइट पे अवेलेबल हुआ तो। दूसरी नोटिफिकेशन निकल के आई है हैदराबाद विश्वविद्यालय, तो यहाँ से ये नोटिफिकेशन निकल के आया। ये देखिए, important, click here for important update on admission.
तो इस पे क्लिक करते ही ये एकेडमिक पेज निकल के सामने आता है। यहाँ पे देखिए PhD admission 2022 session admission notification, इस पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए जो लास्ट डेट है PhD admission की, मतलब फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है इकतीस दो हज़ार इक्कीस है शाम साढ़े पाँच बजे। और यहाँ पे क्या क्या नीड है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, क्या रिक्वायरमेंट है, ये सारा मेंशन किया हुआ है यहाँ पे, ये देख सकते हैं। उसके बाद एप्लीकेशन फीस है, जनरल के लिए 600 है, ईडब्ल्यूएस के लिए साढ़े पाँच सौ, ओबीसी के लिए 400 है, S C S T P W D P H के लिए दो सौ पचहत्तर रुपये है। और यहाँ पे मेंशन किया हुआ, हाईलाइट किया हुआ है, fee once pay will not be refunded. बाकी की इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे इसका जो प्रोस्पेक्ट है इसको डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने इस प्रोस्पेक्ट को डाउनलोड कर लिया है, तो हम मेन मुद्दे पे आएंगे। यहाँ पे देखिए कि किस सब्जेक्ट में कितनी सीट है। तो यहाँ पे PhD के लिए मैंने पेज काफ़ी मतलब 285 पेज का ये प्रोस्पेक्ट है। तो मैं वीडियो लंबा नहीं करना चाहती हूँ, इसीलिए मैं पहले से ही खोल के मैंने रख लिया था कि PhD admission की डिटेल कहाँ से, किस नंबर से शुरू हो रही है। तो यहाँ पे देखिए सीट यहाँ पे मेंशन की हुई है और सब्जेक्ट क्या क्वालिफिकेशन है वो सारा चीज मेंशन किया हुआ है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले hindi subject का देखेंगे, बाकी आप अपना सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन है देख सकते हैं। तो मैं इसको स्क्रॉल डाउन करती हुई आ रही हूँ। तो हिंदी का जो सीट है इसमें देख लेते हैं। हिंदी की देखिए PhD में 15 सीट है और इसमें जो मास्टर डिग्री में आपके 55% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। हाईएस्ट इसमें 60% मांगा मांगा हुआ है मास्टर में और मिनिमम 55% चाहिए आपके PhD admission के लिए। एंट्रेंस एग्जाम होगा, उसके भी पे आपका PhD में सिलेक्शन होगा। तो ये दो यूनिवर्सिटी थी जहां से PhD admission की नोटिफिकेशन निकल के आई है। इसी तरह से PhD admission की अपडेट hindi subject से जो पता है आपको बहुत रेयर निकलती है, तो अगर अपडेट पाना चाहते हैं hindi subject से तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।